आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार, ये हमारा आज का सवाल। आइए इसे हल करते हैं। दिया है दोस्तों कि चार सौ निन्यानवे दशमलव नौ नौ धन उन्नीस सौ निन्यानवे भागे उनतीस दशमलव नौ नौ गुणे पचास दशमलव जीरो एक का मान कितना होगा। तो आइए दोस्तों इसे हल करते हैं। सबसे पहले दिया हुआ है कि चार सौ निन्यानवे दशमलव नौ नौ जिसमें जोड़ना है उन्नीस सौ निन्यानवे को, फिर उस फिर उस उन्नीस सौ निन्यानवे को भाग कर देना है उनतालीस दशमलव नौ नौ से, उसके बाद उसमें गुणा कर देना है पचास दशमलव जीरो एक का। तो आइए दोस्तों इसे हल करते हैं। इसे हल करते हुए दोस्तों देखेंगे कि इसे हम जब दस दशमलव यहाँ से हटाएंगे दो अंक बाद है, यानी कि सौ से गुणा हो जाएगा, यहाँ से भी दशमलव हट जाएगा। अब ये बन गया तीन हज़ार नौ सौ निन्यानवे, ये बन गया पाँच हज़ार एक। अगर हम इसे तीन से भाग करें तो ये बन जाएगा तीन एक कम तीन, दो जीरो बीस हो गया, तीन चंग अट्ठारह, फिर बीस हो गया, तीन छंग अट्ठारह, फिर दो एक तीन सते इक्कीस हो गया। और ये इक्कीस होने के बाद दोस्तों फिर देखेंगे इसे, इसे भी काटेंगे, भाग करेंगे, तीन एक कम तीन, तीन त्रिक्का नौ, तीन त्रिक्का नौ, तीन त्रिक्का नौ, तो ये बन जाएगा दोस्तों हमारा, ये बनेगा, आगे हल करेंगे, ये दिया है चार सौ निन्यानवे दशमलव नौ नौ धन उन्नीस सौ निन्यानवे बटे तेरह सौ तैंतीस गुणे एक हज़ार छः सौ सड़सठ। आगे हल करेंगे तो ये हो जाएगा चार सौ निन्यानवे दशमलव नौ नौ धन, उत्तर दोस्तों ये लगभग में आएगा, ये कोई भी पूर्णतः विभाजित नहीं हो रहा है, जबकि दोस्तों उत्तर पूर्णांक में दिया हुआ है, तो ये उत्तर लगभग में दिया गया है। तो लगभग में हम भी लिखेंगे कि उन्नीस सौ निन्यानवे को जब हम तेरह सौ तैंतीस से भाग करेंगे तो इसका भाग होने के बाद दोस्तों उन्नीस सौ निन्यानवे को तेरह सौ तैंतीस से भाग करेंगे तो ये बनता है हमारा एक दशमलव चार नौ नौ ऐसे करके बनता है, जिस जो दोस्तों लगभग बराबर होता है एक दशमलव पाँच के। तो ये हम यहाँ पर लिख देंगे एक दशमलव पाँच, और एक दशमलव पाँच क्या लिख सकते हैं, तीन बटे दो गुणे सोलह सौ सड़सठ। आगे हल करेंगे दोस्तों तो ये हमारा बनेगा चार सौ निन्यानवे दशमलव नौ नौ, यहाँ पर अब लगभग बराबर लिख रहे हैं तो ये निशान बनाएंगे, ये हो जाएगा दोस्तों चार सौ निन्यानवे दशमलव नौ नौ को अगर इसमें दशमलव जीरो एक और जुड़ जाए तो ये लगभग पाँच सौ के बराबर है धन, और इसमें तीन से गुणा करेंगे, तीन सते इक्कीस के एक हासिल दो, तीन तीन छंग अट्ठारह, अट्ठारह दो बीस के जीरो हासिल दो, सोलह तीन अड़तालीस दो पचास, ये हो गया पाँच हज़ार एक बटे दो। आगे हल करेंगे दोस्तों तो ये लगभग बराबर होगा पाँच हज़ार एक को जब भाग दो करेंगे तो ये बनेगा पच्चीस सौ, पच्चीस सौ दशमलव पाँच और धन पाँच सौ। आगे हल करेंगे दोस्तों तो ये पच्चीस सौ में जब हम पाँच सौ जोड़ेंगे तो ये लगभग बराबर होगा, लगभग बराबर होगा तीन हज़ार, तीन हज़ार दशमलव पाँच, जिसको हम लिख सकते हैं दोस्तों कि ये लगभग बराबर है तीन हज़ार के, तीन हज़ार के, जो कि दिया हुआ है विकल्प सी में। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।